अलो फ्रेंड्स वेलकम टो माई यूटूब प्राय ब्लोग आपस्वागत है अगर मेरे यूटूब ब्लोग चनल पर नहीं है नहीं है तो मेरे चैनल को संस्क्राइब कर दिजीगा आई देखिए हम लोग खीजूर खाने जा रहे हैं जंगल की और बहुत ही खीजूर पका है एम मुधा और यहां पका खीजूर के लिगा हैं अत्म्ने मेरे देख्याः कैसे पड़ा रहा है हम अभी जा है जंगल की और तो घ्रिकेल्नी चैनली का पेड़ का पास पूंच चुके हैं और यह देखिए के किस थो त्रहप चुका लाल हो गwort कर के और यह दुशें हम अप तोड़ रहा है देखे पक चुका है पूरी तरस देखिए कैसे जाड़ी में पका हुआ है और बहुत ही मिठार रगा खाना है अब कितना चोटा प्लेड है जो हम हाथ में दोड़ ले रहे हैं तोड़ ले रहे हैं तोड़ पका है अब कितना चोट ले एक पेड़ है यहां देखिए यह जो अभी पकानी है कच्चा कच्चा है यह दिखिए कितना बढ़कावर के जाड़ी में अधिया हुआ है और इनका पत्या भी बहुत ही लंबा लंबा होता है और कांटेदार होता है इनकी पत्तियां और इससे जलावन भी करते हैं और इसका लकडी भी करते हैं यह देखिए इसका ब्रिक्ष कितना बढ़ा होता है यह जो कांटेदार ब्रिक्ष होता है और इनका फल बहुत ही स्वादिश लगता है मीठा लगता है खाने तो गाइज देखिए हम फाइनल यह जामून का पेड़ के पास चलाया है यह जीकितना बढ़ा का जामून है यह बग चुका है पूरी तरह से और यह इनका पेड़ है दिखिए इतना बढ़ा का पेड़ ह है और हर एक डाली में पका हुआ है देखिए यह कितना बिच्छा है उपर में तोड़ने वाला है और खाके इसका स्वाद बताएंगे यह कैसे लगता है खाने में देखिए इधर भी है पूरी तरह से पक चुका है और एक बंदा देखिए किस तरह जामून को तोड़ रहा है और खाके स्काम जाने रहा है क्गाता खर्शा ओम्वाइगाड बहुत खटा लग रहा है यह जामून देखिए यह जामून के साइज बहुत ही बढ़ा-बढ़ा है लेकिन यह जामून खाने में बहुत ही खटा लग रहा है कितना भरी पेड में भर चुका है और यह देखे एक बंदा तोड़ रहा है तो गाइस देखे तभी हम आप तो को जामून खाके दिखा रहे हैं जामून थोड़ा खट्टा भी लग रहा है खाने में और दिखे परसे हरे गुच्छा में जामून बहुत से संदर थोगा भाई थोगा आया है तो देखे और एक बंदा तोड़ रहा है और खाके मज़ा ले रहा है हम भी खाड़ा रहा है तो बहुत बढ़का प्यड़ है और हम दूसरे जा जा रहे हैं अभी खटा लग रहा जाऊंद अब मिठा लग रहा है है तो यह वह ता नहीं हो जामून का साई दिखे कितना बढ़का बढ़का है बहुत ही स्वाद लग रहा है एक उच्छा में दिखे कितना सारा आया हुआ है यह जामून और पूरी तरह से पग गया है और कुछ कच्छा भी है अधिना मीठा नहीं लगता है खाने में और इनका पत्तियां में दिखे कितना हरा वरा है बहुत ही संदर लग रहा है बगरिया खता है बेल भी खता है लिए कितना बढ़का ब्रिच अबर हम दो देखे दुसरा पेड़ के पास आ चुके हैं यहां भी पका हुआ है और यह टेक्निक के मादियं सा यह जामून को तोड़ रहा है यह देखे है कि लखड़ी के साहरे और एक उच्छा तोड़ लिया है इसे घर ले जाएगा और दिखे उसी तरफ फिर तोड़ने जा रहा है है यह पेड़ में जामून उतिरा नहीं आया है थो घुटा बूत आया है त जा रहे हैं और यहां को वहां सब्सक्राइब ऑर दीजानन का पेड़ ये Uhh यह पेड़ में भी जानुन है जान की चाहि Baptist हो बहुत स्हरा कि स्वाष duż लगता है एक यह तोड़ को कर दिखा रहा ह कि लग रहा है और यह बंदा देखिए कैसे टेक्निकल के मद्याम से यह जामू को तोड़ रहा है इस तरह तोड़ लिया जामू को तैसा लग रहा खाने में स्वादिष्ट थोड़ों अब यह देखिए नजदीक में है दाउन कफाल और हम हाथ से तोड़ ले रहे हैं और आपको खाके बता रहे हैं कि मिठा लगता है कि नहीं तिसरा नंबर वाला पेड़े हैं जो हम लोग घूमते घूमते आ गया है और यह देखिए एक बंदा किसे बेट करके खा रहा देखिए आप इंज़र ले रहा है अब उपर में देखिए कितना सारा गुच्छा में जाओं पकड़ा है और हम देखिए किस तोड़ ली है कितना सारा और इसको भी खाएंगे बहुत स्वाधिश्ट आइदम जारून लाइक छे खाते और इसके साथ में बक्रिया भी खायकर मजा ले रहा जामूल का आज को हम खाना ने ख्या रहा हैं सोभा और इसलिए देखिए बहुत सारा जाम अगर आप नहीं खाया है तो कॉमेंट बॉक्स में जड़ी कोमेंट किजिए यह देशी जामूल है जो कि बहुती स्वाधिश्ट लग रहा है खाने में अब सामने जंगल है बहुती सुद्ध हवा आ रहा है प्यूंग चाथ में हाँ लएब कि है यहां बंस लॉत्व चल लाएँ तोडने के लिए लिए कि स्थर हिला रही है ति जहां हाथ की दौारा नहीं तोड़ पाते हैं तो लकड़ी के साहरे तोड़ते हैं जिस्थरह तोड़ लिएक कितना संदर तूट गया यह हम खाने वाले हैं हाँ हां हां अम है है हम एस तहुंअ है है यह दिखेंट लक्षा मेच तूट गया कि तना संदरा मसे खाए है है इस जामुन का स्वाधिष ठी अलग होता है तो देख रहे हैं ये देशी जामुन और हम लोग देखिए कितना सारा तोड़ करके इसको उता रहे हैं पेड़ से और यह खाने में बहुत ही मीठा लगता है आज हम लोग जंगर की और आये थे हैं जामून और खीजुर खाने के लिए तो हम लोग खीजुर भी खा लिये हैं अब जामून खा रहे हैं यह और लगव से लगव खाग चुका है तो बहुत ही मिठा लगता है खाने में अब जीब की तरह हो गया है जामून खा करके बहुत ही मिठा लग रखाने में अगर आप खाये होंगे तो मेरे कमांड बॉक्क में जरुट कमेंट कीजिएगा किस तरह लगता है जामून खाने में साथ में हमारे पास बंदा बेठा है वह भी खाएगा भी देखें ऐसा लग रहा खाने में लगता है इसका वीचा भी पार कर देंगा है कि इसको लगाने से आपके घर में पुझा उत्पन हो जाएगा और आप आराम से जामून घर बेठे खा सकते हैं दिन से बुखा है इस पुरा भूक लग गया है इसलिए जामून का पेड़ में कैसे अधम नीचे डाली के और चला गया है और देखें कैसे जामून तोड़ रहा है पकल पकल आगर वहीं पे खा रहा है पकल पकल जामीन है एकदम और हम लोगों को नहीं दे रहा है एक काफी इंसल्ट का बात है यह देखें कैसे जाड़ी जाड़ी तोड़ रहा है और एक बंदा नीचे में खड़ा है उसको नहीं दे रहा है वह बेचारी देखें बांस से हिला रहा जामीन की पालह तोड़ों कोई ना पठक लेने हैं कि अनुद्री मान लिए देखें पूरा पेड़ में किस तरह गु अच्छा और यह बंदर भी देखें किस तरह लाठी लेकर तोड़ रहा है कि लोगिरों ने कि वह ते डार ना जाके वह गिरी जामें सब्सक्राइज देखें हम लोग यहां मार जामुन खाएकें गहर जाए रहा लहीए और देखें हमने बड़का दाहिक है यह हाथ हम धरी जामनक डार ले जाए वस्ति बच्चा बुतरूप ले जाए वस्ति खाय वस्ति और एगो बंदा पुरा ले जाए ता थी घर तो हमार वीडियो टाकेशन लागा था थी लाइक है कॉमेंट कर था था थी असे एर कर था था थी आप लोग अ अब अब दिख लेगा अगर अब दिख लेगा अगर मेंड वी रशाल होगा तो मेरी चैनल को स्क्राइब कर दिजिए गा थेंक्यू बाइबाइ पाता कि अ